आपको मेरे वीडियो पसंद आ रहे हैं तो मेरे चाहर को आप सब्सक्राइब कर सकते हैं बेचाहर पर बनते हैं law of attraction प्लस टेरो कार्ट से रिलेटेड वीडियो तो अगर आपको एक कॉंटेंट पसंद है क्या आपको पता है कि आपके manifestation काम नहीं कर रही है तो इस चीज़ के पीछे सबसे बड़ी वज़ा क्या है कुछ ऐसे पॉइंट्स होते हैं जहां हम law of attraction और techniques को यूज तो करते हैं डे सारे manifestation related videos देखते हैं डे सारे आकरशन के नियम की किताब बढ़ते हैं लेकिन फिर भी हमारे लिए आकरशन का नियम काम नहीं कर रहा है आपको कुछ ऐसी चीज़े बताने वाली हूँ जिससे आप ये जान जाओगे कि कौन सी वज़ा है जिसके कारण आपके manifestation काम नहीं कर रहे है आज हम बात करेंगे आपके manifestation के बारे में तो क्या वज़ा है वो? बहुत साए लोग law of attraction को यूज़ करते हैं और अपनी life में कुछ भी change करने की कोशिश करते हैं लेकिन उनकी manifestation काम नहीं करते हैं तो आज मैं आपको बताने वाली हूँ कि कौन सी वज़ा है जिसके कारण आपके manifestation काम नहीं कर रहे है वीडियो देखने के पहले चैनल को subscribe जरूर कर देना और हाँ bell icon को press जरूर कर देना पहली बज़ा है हमारा intention अगर आपका intention पूरी तेकिसे clear नहीं है और अगर आप visualize नहीं कर पा रहे हैं या फिर अगर आप confused हो आप सोच नहीं पा रहे हैं तो आप बिल्कुल सही वीडियो पे आएं अगर आपको पता ही नहीं कि आप क्या चाहते हैं तो आप उस चीज को कैसे पा सकते हैं इसलिए अपना intention clear रखें अपने intention अपने focus को पहले लिखें कि आपको 2024 में आपके क्या goals हैं आपको शादी करनी हैं आपको specific partner तशादी करनी है आपको किसी new city में जाना है आपको traveling पसंद है आपको अपना content creation channel open कर रहा है जो भी चीज़े हैं उनको पहले लिखें अगर आप confused रहोगे तो हमेशा confused वाली energy ही attract करोगे दूसरी वज़ा है आपका belief system weak है अगर आपको लगता है कि आपके पास कुछ नहीं है और आप कभी भी उस चीज़ को हासल नहीं कर सकते तो आप उस चीज़ को कभी भी हासल नहीं कर पाएंगे आपका belief system strong रखें और अपने सपनों को हकीकत में बदलने के लिए पूरी तेकी से तयार है आप जो भी ख्वाब देख रहे हो बड़ा घर, नई कार, एक भैतरीन रिष्टा इन सब चीज़ों के लिए विश्वास रहना बहुत ज़रूरी है आपको अगर दुनिया पे विश्वास नहीं है तो खुद पे तो विश्वास होना चाहिए अपना बिलीव सिस्टम को स्ट्रांग कीजे तीसरी वज़ा है अगर ग्रैटिटूड लेवल कम हो जाता है तो अगर आप अपनी लाइफ में जो भी हासल कर रहे है उस चीज़ पे यहां मेरा हासल करने का मतलब है आपके अभी अब तक जो भी छोटे-छोटे आचीवमेंट है जो भी सर्टिफिकेट्स है अगर आप उनके लिए ग्रैटिटूड एक्सप्रेस नहीं करोगे तो आगे आपको युडिवर्स मौका नहीं देगा और भी चीज़ें हासल करने के लिए क्योंकि जब आप अभी अनग्रेटफुल हो तो आगे चलके ग्रेटफुल की कैसे चीज़ें आप मैनिफेस्ट करोगे इसलिए ग्रैटिटूड लेवल को बढ़ाए और अपनी लाइफ के हर एक मॉमेंट को सेलिब्रेट करें फोर्थ वज़ा है आपकी एनरजी लेवल का लो होना अगर आपकी एनरजी लो है तो आप अपनी मैनिफेस्टेशन काम नहीं करेंगी इसलिए अपनी एनरजी लेवल को हाई रखें अपने सपने को हकीकत में बढ़ने के लिए पूरी तेगी से तयार रहें अपनी energy level को बढ़ाने के लिए आप मेरा 7 days manifestation workshop जॉइन कर सकते हैं जिसकी पूरी detail आपको description box में mention मैंने कर दी है बहुत से लोगों ने इस webinar को जॉइन करके अपनी life को change किया है तो ये थे कुछ बज़े जिसके कारण आपकी manifestation काम नहीं कर रही है इन सबी वज़ाओं को ध्यान में रखें और अपने सपनों को हकीकत में बदरने के लिए तैयार रहें अगर आप इंट्रेस्टेड हैं तो make sure description box में चाके आप उस webinar की detail प्राप्त कर सकते हैं और वहाँ पे चाके direct अपनी booking करवा सकते हैं